इस दिसा में घड़ी लगाने से होता है भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है वीडियो में अंतक हमारे साथ बने रहे हैं बिना इसकीप की हुए क्या आप जानते हैं कि वास्तों में घड़ी लगाने के भी सुब और असुबिसा होती है और यह हमारे जीवन पर सकरात्मक और नकरात्मक पर भाब ही डालता है हमेशी सबी घड़ों में छोटी बड़ी दिवार घड़ी जरूर टंगी होती है दिवार पर एक घड़ी हम उस जगह पर लगाते हैं जहां आसाने से हम इसे देख सकें और समय का ध्यान रख देब लेकिन जानते हैं कि वास्तों में घड़ी लगाने के भी सुब और असुब दिशा होती है और यह हमारे जीवन पर सकरात्नक और नकारात्नक वहाब डलता है ऐसा माना जाता है कि कभी किसी को घड़ी तोफ़े में नहीं देनी चाहिए भला क्यों? घड़ी की सुईया हमें समय में बानती है और येधि हम यहीं समय किसी को तोफे में दे रहा है तो हम उससे अपने अच्छे समय के साथ बुरा समय भी दे रहा है येधि यह घड़ी उसके लिए अच्छा समय लाये तो हमें खुसी मिलेग ribs लेकिन यदि हमारी बज़ा से वो बुरा समय बिताया तो यह हमें कत्य मन्जूर नहीं होगा अब इस बात में कितनी सच्चाई है यह तो नहीं पता लेकिन तो यह तत्य महज एक मानेता है यह फिर इसका वाकिए असर होता है खैर घड़ी के संदर्द में वास्तुसात और फैंस्वी बिज्ञान बहुत कुछ कहता है भारती सास्तरों में और चीनी वास्तुसात कलाने वाले फैंस्वी बिज्ञान के अनुसार हमारे घर में लगी घड़िया बहुत कुछ क metaph reimburse है जिन घड़ियों को हम घर या आफिस में इस्तिमाल करते हैं, उनका हमारे जीवन में से एक खान सम्मंद होता है। घर या आफिस में उप्योग होने वाली घडियां जैसे की वाल कलाग, टेवल कलाग या फिर हैंगिंग कलाग सभी को हमें किस तरह से उप्योग में लाना चाहिए तता इने किस दिवार पर लगाएं और कहां नहों लगाएं इसके खास निर्देश प्रदान किये गये हैं वास्तु सास्तर की माने तो घर की दक्षिनी दिवार पर कभी भी घड़ी नहीं लगाना चाहिए लेकिन क्यों वह इसलिए क्योंकि वास्तु के अमसार घर की दक्षिन दिशा यमक दिशा है और यह मोहा देवता है जो हमारे जीवन को खतम करने का काम करते है इसके साथ ही य दिशा ठाराव की हैं। हैंक्सवई का मानना है कि इस दिशा में घड़ी को लगाना ब्यक्ति के प्रगति के मारी में ठाराव लाने के बराबर है। यहां घर में मजूद सदस्यों करियर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। वासुसा स्क्रेन अनुसार घर की दख्षिन दिशा घर के मुख्या के लिए होती है। यजि आप इस दिशा में बने हुई दिवार पर कुछ लगाना चाहते हैं तो अपने घर में मुख्या की तस्वीर लगा सकते हैं। एसा करना who माना जाता है और इसे घर के मुख्या का स्वाथ भी अच्छा राता है पिएंइग्सवी में भी दक्षिन दिवार पर गड़ी सुभ नहीं माने जाताए ऐसा मानता है कि घर की या दिसा, नक्रापन पूर्जा को उत्पन करती है इस दिसा में घड़ लगाते हैं तो बार-बार ध्यान दक्षिन दिसा की ओर ही जाएगा जिसके फलसुरुफ हम बार-बार नकराप्तकुजा को ग्राण करते जाएगे दक्षिन दिसा में बने वी दिवार के अलावा घर की दर्वाजे पर भी घड़ी नहीं लगाना चाहिए ःंस्वी बेज्ञान के अंशार घर के मुक्त द्वार या दर्वाजे की ओपर घड़ी लगाना असुब है ऐसा करने से घर परिवार में तनाव बढ़ता है कहते हैं कि इसे घर से बाहर आते जाते समय आसपास के उर्जा प्रभावी थो सकती है आप किस दिसा में घड़ी लगा रहे है या किस दिवार पर लगा रहे है यह तो ध्यान देने वाली बात आवस्य है परन्तु कहीं आप गलत घड़ी का इस्तिमाल भी तो नहीं कर रहे है गलत घड़ी से मेरा यहां मतलब है खराब हो चुकी घड़ी है कई बार हमारे घर की दिवार पर लगे हुई घड़ी कापी दिनों से बंद पड़िव होती है और हमें इसका अंदाजा भी नहीं होता आज की गजट्स यूग में यह सब होना आम है क्योंकि आज की प्यड़ी को इसी टाइन देखना है तो वो अपनी कलाई पर बंदी घड़ी को देखना भी पसंद नहीं करते है बलकि अपना मुबाइल फोन आन करके उस पर समय देखते है इसलिए बंद पड़े घड़ियों पर उनका ध्यान दिया ना जना विभारिक सी बात है वास्तों साथ से चनुसार बंद पड़े घड़ियों को घर में रखने से सकरापना उर्जा कास तर गिर जाता है तो जाहिर सी बात है यह नकरापना उर्जा को आमंतित करती है इसलिए आपको जल्द ही ऐसी घड़ियों में नए बेटी लगाकर उन्हें चानू करना चाहिए या फिर जल्द से जल्द इन्हें दिवार से उतार देना चाहिए। इसके साथ एक घड़ी का समय बिल्कुल सटीक हो यह भी ध्यान रखें। वाहतु साहत्र के अनुसार समय से पीछे चलने वाली घड़ियों को भी अच्छा नहीं माना जाता। इसलिए घड़ी एक टाइम को हमेशा मिला कर रखना चाहिए। किवल दिवार पर लगी घड़िया ही नहीं बलकि अन्य घड़ियां जैसे हाथ पर बांदे वाली घड़ियां भी जैसे उप्योग नहीं हो रही हो और बेकार बंद पड़ी है तो उन्हें ठीक कराकर उप्योग बनता है घड़ी के बंद हो जाने जिसे परसानियों के अलावा एक बात और ध्यान में रखे कि गल्ती से भी घड़ी पर धूल ना जमें अक्सर दिवार पर लगी घड़ियों पर एक दो दिन बाद धूल जम ही जाती है इन्हें निरंतर साफ करते रहें घड़ियों के संद इससे अच्छी आवाज से घर में सक्राफ्ता पुजा बनी रहती है घड़ी को गलत जगह पर लगाने के अलावा हम कई बार इन्हें अंचाही जगहों पर रखने की भूल कर बैटते हैं इस पर बिजान के कुछ तरक भी सामिल है साइंस के अनुसार कभी भी घड़ी को तक पर बुरा प्रवाव करती हैं आप सोच रहे हों कि घड़ी लगाने के लिए कौन्स दिसा सही है तो वास्तु साथ्त्र के अनुसार हमें घड़ी को घर की पुर्वी पश्च्मी तता उत्र दिसा में इस्तिवार पर लगाना चाहिए यह दिसाएं हमारे घर में सक्रात्म प पाना चाहते हैं तो अपने घर की दिवार पर पेंडुलम वाले घड़ी लगा है ऐसी मानता है कि दिवार पर लगी पेंडुलम वाले घड़ी इनसान के जीवन के बुरे समय को दूर करने वाली होती है इस ट्रकार की घड़ी को घर के ड्राइंग रूम में लगाना या छे भुजाओ वाले घड़ी चकरात्नक प्रुहाव को बढ़ाती है तो घड़ी खरीते समय आप आगे से अकार का जिरूर ध्यान रखेंगे दक्षिर में लगाए हुई घड़ी परियनों की आयो और सभाग के लिए असुम माने जाती है घड़ी का समय बिलकुल सही या दो तीन मिनट आगे रखना चाहिए निधारित समय से पीछे रखने से जीवन या बधाय हाती है ऐसा बेक्ति परिस्वरम का फल तता प्रसंता प् करने में पीछे रखता है वहीं इस से दैनिक कारे में भी परसानी हो सकती है मैंने अभली बात कुछ तक्थ दिये हैं घड़ी पर वासु सास करमसार और फिंग सोई करिशार कुछ और जानने की चौर तो वार्षप करिएगा और कोई समस्या कर समधान करना चाहते हैं तो भ नवाद राम राम